Hello Imbibers, welcome to the session. I hope आप सारे बच्चे बहुत ही अच्छे हैं। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं number system का One Shot session. आज के इस सेशन में पूरा number system आपको करा दूंगी मैं, आपको पूरा पूरा चैप्टर अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आपके यूनिट टेस्ट, आपके हाफ ईयरली एग्जाम में ये चैप्टर डेफिनेटली पूछा जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं आज का ये amazing session without wasting the time. And before starting the session, let me introduce myself. Myself Surabhi Gangwar. Embibe के प्लेटफॉर्म पे मैं आपको mathematics पढ़ाती हूँ, having 9 plus years of teaching experience, tutored and mentored lots of students for various competitive exam as well as school exam. Okay, so आज के इस सेशन में हम जो जो कॉन्सेप्ट्स कवर करने वाले हैं वो है real numbers, number line, exponent and rationalization. आज के इस सेशन में मैं पूरा का पूरा number system आपको क्लियर कर दूंगी सो that आपके सारे कॉन्सेप्ट्स इस चैप्टर से क्लियर हो जाएं। आपके एग्जाम में जब ये चैप्टर पूछा जाए तो आप उसको इजीली कर पाओ। Okay, so without wasting the time let's start today's session. So सबसे पहले आपके syllabus में आता है रेशनल नंबर्स। क्या होते हैं रेशनल नंबर? अगर आपसे सिंपल डेफिनेशन पूछी जाए, होपफुली आप में से बहुत सारे लोगों को रेशनल नंबर की डेफिनेशन पता होगी। नहीं पता है don't worry, I am going to explain. पता है तो रिवाइज कर लेते हैं। तो what is the definition of the rational number? The number of the form of p by q, where p and q are the integers, जहां पे p और q जो है वो आपके इंटीजर्स हैं, and q is not equals to 0, और जो उसका डिनोमिनेटर है वो 0 नहीं होना चाहिए, is called the rational number, और उसी को हम रेशनल नंबर बोलते हैं। That is all integers and fractions are the rational number. सारे इंटीजर और सारे फ्रैक्शंस जो होते हैं वो रेशनल नंबर होते हैं। इरेशनल नंबर कौन से होते हैं? Simple. On the another hand, irrational number are the real numbers that can not be written as the ratio of the two integers. ऐसे नंबर्स जिनको हम दो इंटीजर्स के रेशियो की फॉर्म में नहीं लिख सकते उनको हम बोलते हैं इरेशनल नंबर। ठीक है, examples pi value is 3.141592 and so on. You can just see here, you can just and root 2 1.414213 and so on, यहाँ पे देख सकते हो। तो ये जो दोनों नंबर्स आपको यहाँ दिख रहे हैं ये दोनों आपके इरेशनल नंबर्स हैं। कैसे हैं? इरेशनल नंबर्स। ठीक है, एंड रेशनल नंबर की डेफिनेशन, ऐसे नंबर जिनको हम दो इंटीजर्स के रेशियो के फॉर्म में लिख सकते हैं जहां पे डिनोमिनेटर जीरो ना हो, और irrational number on the other hand ऐसे नंबर जो रेशनल नहीं है या फिर हम डायरेक्टली बोलें जिनको हम दो इंटीजर्स के रेशियो के फॉर्म में नहीं लिख सकते। चलिए अब आपके syllabus में सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला question, prove that root two is an irrational number. कैसे इसको प्रूव करेंगे? तो चलिए मैं आपको इसका प्रूफ सिखाती हूँ। ठीक है, तो इसका प्रूफ, प्रूफ हम करते हैं कॉन्ट्रडिक्शन मेथड से। तो हम लेट कर लेते हैं, let root two is a rational number. तो अगर ये रेशनल नंबर है तो according to the definition of the rational number हम रूट टू को दो इंटीजर्स के रेशियो की फॉर्म में लिख सकते हैं।
और इसका डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। और जहां पे पी एंड क्यू जो है वो को प्राइम्स है। को प्राइम का मतलब क्या है कि अगर कोई भी दो इंटीजर्स का रेशियो है तो हमने उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। लाइक सपोज अगर आपसे बोला गया है कि आपको दे रखा है यहाँ पे सिक्स अपॉन एट, तो हमने इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके थ्री अपॉन फोर लिख दिया है। तो ये जो इंटीजर्स की दो रेशियो है यहाँ पे थ्री और फोर को प्राइम है। को प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं? जिनका वन के अलावा कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता। तो पी एंड क्यू ऐसे नंबर हैं जिनका वन के अलावा कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। तो अगर रूट टू एक रेशनल नंबर है तो according to the definition of the rational number हम रूट टू को दो इंटीजर्स के रेशियो के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहां पे पी और क्यू को प्राइम है और क्यू जीरो नहीं है। नाउ अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूं दोनों तरफ, अगर मैं क्यू को इस तरफ लेके जाती हूं तो मुझे मिल जाएगा क्यू रूट टू और इज इक्वल्स टू पी। अब मैं अगर दोनों तरफ इसका स्क्वायर कर दूं, मैं क्या करती हूँ, स्क्वायरिंग कर देती हूँ, स्क्वायरिंग बोथ द साइड, ठीक है। तो मुझे मिल जाएगा Q square into two is equal to P square. That means मुझे मिल गया P square is equal to two Q square. अब मैं आपको यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी सी बात बताने वाली हूँ। अगर आप लोग यहाँ पे चीजों को देखो तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। मैंने आपसे कहा कि टेन स्क्वायर, टेन स्क्वायर होता है हंड्रेड, और हंड्रेड का को मैं लिख सकती हूँ कि जो टू है वो हंड्रेड का फैक्टर है, टू जो है वो हंड्रेड का फैक्टर है। मैं बोल सकती हूँ टू जो है वो टेन स्क्वायर का फैक्टर है। तो क्या टेन का फैक्टर टू है? बिल्कुल है। तो अगर कोई नंबर किसी नंबर के स्क्वायर का फैक्टर है तो वो नंबर उस नंबर का भी फैक्टर होगा। मतलब अगर ये टू इस पी स्क्वायर का फैक्टर है तो ये टू पी का भी फैक्टर होगा। तो यहां पे हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि as two is a factor of P square, so two will be factor of P also. Two जो है वो पी का भी फैक्टर होगा। अब आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि मैम आप ऐसे क्यों बोल रहे हो कि फैक्टर है। बेटा फैक्टर का मतलब क्या होता है बेसिकली किसी नंबर को उसके, उसके फॉर्म में ब्रेक कर देना। जैसे कि मैंने टेन को फाइव इंटू टू लिख दिया, तो ये जो टू है और ये फाइव है ये टेन के फैक्टर्स है। मतलब हम डायरेक्टली अगर हम एक in another word I can say कि अगर कोई नंबर किसी दूसरे नंबर से डिविजिबल है तो जिस नंबर से वो नंबर डिविजिबल है वो उसका फैक्टर होता है। सिंपल। जैसे कि मैं आपसे यहाँ पे एक एग्जांपल और लेके बताती हूँ। जैसे कि मैं कहूँ कि जो फिफ्टीन है उसको हम फाइव इंटू थ्री लिख सकते हैं, तो यहाँ पे ये जो फाइव है ये फिफ्टीन का फैक्टर है, ये जो थ्री है ये भी फिफ्टीन का फैक्टर है, ठीक है, क्योंकि फिफ्टीन फाइव से भी डिविजिबल है और थ्री से भी डिविजिबल है। तो मैं फिफ्टीन को फाइव इंटू थ्री लिख रही हूँ, तो मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि ये जो फाइव है ये फिफ्टीन का फैक्टर है। तो यहाँ पे अगर P square two into Q square लिखा है तो मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि ये जो टू है ये पी स्क्वायर का फैक्टर है। और अगर कोई नंबर किसी नंबर के स्क्वायर का फैक्टर होता है तो वो नंबर उस नंबर का भी फैक्टर होता है। ये एक सिंपल सी थ्योरम है।
ठीक है। तो अगर टी पी स्क्वायर का फैक्टर है तो जो टू है वो पी का भी फैक्टर होगा। अब कहने का मतलब क्या है कि ये जो पी है, ये जो पी है इसमें टू आ रहा है, मतलब ये जो पी है इसमें टू आ रहा है, क्योंकि अगर मैं आपसे कहूं कि एक ऐसा नंबर बताओ जिसका फैक्टर टू है, तो आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि मैम वो नंबर फोर हो सकता है, आप में से बहुत लोग कहेंगे मैम वो नंबर सिक्स भी हो सकता है, वो नंबर एट भी हो सकता है, एंड सो ऑन, क्योंकि टू जो है वो फोर का भी फैक्टर है, टू जो है वो थ्री का भी फैक्टर है, टू जो है वो एट का भी फैक्टर है, है ना। तो ऐसे कई सारे नंबर्स हो सकते हैं जिनका फैक्टर टू है। तो हम सारी चीजों को इधर वाले फैक्टर्स को लेट कर लेते हैं कि वो के है। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो पी एक ऐसा नंबर है जिसका फैक्टर टू है, लेकिन टू के अलावा इसमें क्या आ रहा है हमें कोई लेना देना नहीं है। तो हम पी को लिख सकते हैं टू इंटू एम। हम ऐसा बोल सकते हैं कि पी एक ऐसा नंबर है जिसका फैक्टर टू है, तो हम उस नंबर को बोल देंगे टू एम, क्योंकि टू तो उसमें आ रहा है, एम क्या है हमें उससे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हमारा मेन काम टू के साथ है। तो इस पी की जगह पे टू एम मैं यहाँ पे पुट कर दूंगी, तो यहाँ पे मैं पी की जगह पे पुट कर दूंगी टू एम, तो मुझे मिल जाएगा two m square is equal to two q square, तो मुझे मिल जाएगा four m square is equal to two q square, और ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे और मुझे मिल जाएगा q square is equal to two m square. That means अब मुझे यहां से क्या मिला कि two is a factor of q square, so two will be factor of q also. तो अगर टू क्यू स्क्वायर का फैक्टर है तो जो टू है वो क्यू का भी फैक्टर होगा। सेम कंडीशन जो यहाँ पे आपको दिखी थी वही यहाँ दिख रही है, क्योंकि यहाँ p square is equal to two q square था, तो आपने बोल दिया कि टू जो है वो पी का फैक्टर होगा। अब यहाँ q square is equal to two m square है, तो आप बोल सकते हो कि जो टू है वो क्यू का भी फैक्टर होगा। अब टू यहाँ पे क्यू का भी फैक्टर है, टू यहाँ पे पी का भी फैक्टर है, लेकिन आप तो कह रहे थे कि पी एंड क्यू को प्राइम है, मतलब आपने जो एज्यूम किया आपने उसी एजम्पशन से खुद को गलत प्रूफ कर दिया। आपने तो एज्यूम किया था कि जो पी और क्यू है उनका वन के अलावा कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, वो को प्राइम है, लेकिन अब आप खुद ही कह रहे हो कि जो टू है वो पी का भी फैक्टर है, जो टू है वो क्यू का भी फैक्टर है, मतलब आर अजम्पशन इज रॉन्ग। हमारा जो अजम्पशन था वो गलत हो गया, और हमारा अजम्पशन क्या था, that that root two is a rational number, तो root two will be irrational number. तो ये हमारा अजम्पशन था कि रूट टू रेशनल है, लेकिन हमने जो एज्यूम किया उससे ही गलत प्रूफ कर दिया, मतलब यहाँ पे आ गई कॉन्ट्रडिक्शन। तो जहां पे कॉन्ट्रडिक्शन आ गई मतलब हमारी अजम्पशन यहाँ पे गलत हो गई। तो ये इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की यही तरीका है। अगर यहाँ रूट थ्री होता तो पूरे क्वेश्चन में जहां जहां आपने रूट टू लिखा, जहां जहां टू लिखा है बस वहां पे थ्री हो जाता, दैट्स इट। जहां जहां आपने टू लिखा है वहां पे बस थ्री हो जाता।
जहां जहां आपने टू लिखा है वहां वहां थ्री हो जाता, बस यहाँ नाइन आ जाता और यहाँ थ्री हो जाता, फिर यहाँ थ्री हो जाता, फिर यहाँ थ्री हो जाता, फिर यहाँ थ्री हो जाता, और जहां जहां टू लिखा है वहां थ्री हो जाता। अगर यही रूट फाइव होता तो उसको भी करने का सेम तरीका है, जहां जहां टू लिखा था वहां वहां फाइव हो जाता। That's it. करने का मेथड सबका सेम है। पहले हमने एज्यूम किया कि वो एक रेशनल नंबर है, फिर according to the definition of the rational number हम उसको दो इंटीजर्स के रेशियो की फॉर्म में लिख सकते हैं, जहां पे पी एंड क्यू को प्राइम है, और फिर हमने उसको दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया, सिंप्लीफाई किया, और फिर हमने ऑब्जर्व किया कि हमारी जो अजम्पशन थी वो उसी से गलत प्रूव हो गई। क्लियर? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ साथ। अब सेकेंड कॉन्सेप्ट आता है नंबर लाइन। क्या होती है नंबर लाइन? A visual representation of numbers on a straight line. अगर हम विजुलाइज करें नंबर्स को एक स्ट्रेट लाइन पे तो हम वो जो लाइन है उसको हम नंबर लाइन बोलते हैं। On a number line the as we go to the right numbers become larger. जैसे ही हम राइट साइड जाते हैं नंबर्स बढ़ते हैं, लेफ्ट साइड जाते हैं तो नंबर्स छोटे होते चले जाते हैं। ठीक है, तो ये आपका सिंपल सिंपल फंडा है। तो हमने यहाँ से इधर गए तो नंबर्स की वैल्यू बढ़ रही है, इधर जा रहे हैं तो नंबर्स की वैल्यू कम हो रही है। ठीक है, स्मॉलर होते चले जाते हैं। Simple, this is the number line. Now here we are having one question, match the bubble according to the position of the number on the number line. तो left of left of zero on the number line, तो जीरो के जो लेफ्ट में नंबर होंगे डेफिनेटली वो पॉजिटिव होते हैं, जीरो के लेफ्ट में, सॉरी जीरो के लेफ्ट में नेगेटिव होते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा minus three and minus pi by two. And right की बात करें तो वहां पे आपको मिलते हैं positive number. So let's submit this and this is the correct answer. Simple, ठीक है, ये सबको पता ही है। चलिए अब आता है standard procedure for representing of irrational number और नंबर लाइन। रेशनल नंबर को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना is so easy, but irrational numbers को नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वो अब मैं आपको यहाँ पे सिखाने वाली हूँ। So let's begin, let's begin, let's begin. सबसे पहले हमने क्या करना है कि आपने एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है और उस पे हमने नाम दे देना है। ठीक है, क्या कर देना है, draw line and mark a point A on it, mark a point B on the such that A A B is equals to X. Let suppose आपको ड्रॉ करना है root three point two, let suppose, ठीक है, तो आप ये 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 या लेट सपोज यहाँ मैं एक्स से एक्सप्लेन कर रही हूँ, लेट सपोज आपको ड्रॉ करना है रूट एक्स, तो आप यहाँ पे रूट एक्स यूनिट की डिस्टेंस की लाइन ड्रॉ कर लो, एक तरफ ए एक तरफ बी। फिर आपने क्या करना है, what is the next step, next step will be कि आप उसको वन यूनिट एक्सटेंड कर दो और ये सी लगा दो, एक यूनिट एक्सटेंड करके सी लगा दिया। ठीक है, from a point B mark a distance of one unit and mark the new point as C such that A B C is a straight line. ये पूरी स्ट्रेट लाइन बन गई। Now draw the perpendicular bisector of the segment AC and mark the midpoint of अब क्या करना है, आपने इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। क्या करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे ड्रॉ करोगे, लेट मी एक्सप्लेन यू। आपने क्या करना है, यस, कंपास से, कंपास से इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है, ठीक है। प्रोटेक्टर एंड कंपास को यूज करना है और प-, ऐसी एक लाइन ड्रॉ करनी है जो इसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती हो। क्या करना है, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती हो और 90 डिग्री परपेंडिकुलर हो, परपेंडिकुलर, अंडरस्टूड, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर होनी चाहिए, ठीक है। परपेंडिकुलर का मतलब क्या होता है बताओ जल्दी, waiting for your answers. Perpendicular का मतलब क्या होता है जल्दी से बताइए, परपेंडिकुलर का मतलब क्या होता है जल्दी से बताइए। तो अच्छा, डेफिनेटली 90 डिग्री परपेंडिकुलर का मतलब होता है डेफिनेटली आपका यहाँ पे 90 डिग्री, ठीक है, ओके, ये 90 डिग्री, ये परपेंडिकुलर होता है। तो हम कंपास से यहाँ पे पेंसिल एक आर्क को रखेंगे, यहाँ पे लगाएँगे पेंसिल, हाफ से ज्यादा डिस्टेंस करके एक 90, एक नाइन, एक आर्क यहाँ पे रख के एक आर्क लगाएँगे, फिर दूसरे एंड पे रख के एक आर्क लगाएँगे, फिर इधर ही रख के एक आर्क नीचे लगाएँगे, दूसरे एंड पे रख के दूसरी आर्क नीचे लगाएँगे और इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ से ये जो लाइन बनेगी this will be your perpendicular bisector. मैं आपको फिर से एक्सप्लेन करती हूँ। आपने क्या करना है, कंपास से यहाँ पे एंड पॉइंट को रखना है, ठीक है, यहाँ से क्या करना है, एंड पॉइंट को रखना है, ठीक है, और यहाँ से आपने इस पे एक 90 डिग्री का ऐसे, सॉरी, यहाँ से हाफ डिस्टेंस पेंसिल में फिल करनी है, एक आर्क यहाँ लगा देनी है, उसी से एक आर्क यहाँ लगा देनी है, यहाँ पे रख के एक आर्क यहाँ लगा देनी है, दूसरी आर्क यहाँ लगा देनी है। क्लियर हुआ मैंने क्या कहा, समझ आया? ठीक है, कंपास यूज कर रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब उस डिस्टेंस को हम फिल कर देंगे, उस डिस्टेंस को हम रेडियस की तरह रख के यहाँ पे, यहाँ पे उसका आ-, आर्म रखेंगे और ये वाली डिस्टेंस को रेडियस की तरह रख के पेंसिल को यहाँ रख के एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर देंगे। अब ये सेमी सर्कल जैसे ही ड्रॉ होगा, हम पॉइंट बी से एक 90 डिग्री की एंगल पे एक लाइन बना देंगे, पॉइंट बी से 90 डिग्री के एंगल पे एक लाइन बना देंगे, ठीक है। Draw the semi circle with centre O and radius OC, O centre को लेके, ठीक है, हम यहाँ से एक ये बना देंगे। नाउ हम क्या करेंगे, फिर हम यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे जो यहाँ पे कट कर रहा होगा, ठीक है। Now what will be the next step, taking B as a centre and BD as the radius, draw an arc cutting OC at E. अब क्या करना है, taking B as a centre, B को सेंटर ले लो, ठीक है, and BD as a radius, BD को रेडियस ले लो, ड्रॉ एन आर्क कटिंग जो कि ओसी को, जो कि ओसी को कट कर रही हो ई पे, जो कि ओसी को कट कर रही हो ई पे, ठीक है, एक ऐसी आर्क बना देंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही अच्छी सी बात बताने वाली हूँ। ये जो डिस्टेंस निकल के आएगी, ये आपकी रूट एक्स होगी। लेकिन क्योंकि आपको नंबर लाइन पे लेना है तो नंबर लाइन पे बनाने के लिए हम यहाँ पे आर्म रखेंगे, यहाँ पेंसिल रखेंगे और इसको ड्रैग करके यहाँ नंबर लाइन पे ले लेंगे। तो यहाँ से ये जो डिस्टेंस आपकी निकल के आएगी ये आपकी रूट एक्स होगी, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं सारा प्रोसीजर एक्सप्लेन करती हूँ, what you have to do. Let suppose आपको रूट एक्स ड्रॉ करना है, तो आप यहाँ पे रूट एक्स एक्स यूनिट की लिस्ट डिस्टेंस ड्रॉ करोगे, सबसे पहला स्टेप। फिर इसको हम ए नाम दे देंगे, इसको हम बी नाम दे देंगे, फिर वन यूनिट इसे एक्सटेंड कर देंगे। फिर हम क्या करेंगे, इस पे हम रखेंगे कंपास का एंड और हाफ से ज्यादा डिस्टेंस को पेंसिल में फिल करके एक आर के यहाँ लगाएँगे, एक आर के यहाँ लगाएँगे, दूसरी तरफ रख के एक आर के यहाँ लगाएँगे, एक आर के यहाँ लगाएँगे, इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे। तो you will get the perpendicular bisector. Now compass का एंड यहाँ रखेंगे, पेंसिल में इस डिस्टेंस को फिल करेंगे और एक सेमी सर्कल बना देंगे। फिर बी पॉइंट से 90 डिग्री का यहाँ लाइन बना देंगे। तो ये जो डिस्टेंस आपकी निकल के आएगी यही आपकी रूट एक्स होगी। अब आपको इसको लेना है नंबर लाइन पे, क्योंकि आपको तो नंबर लाइन पे प्लॉट करना है ना रूट एक्स को। तो आप कंपास का एंड यहाँ रखो, पेंसिल को यहाँ रखो और पेंसिल की डिस्टेंस में पेंसिल में इतनी डिस्टेंस फिल करके इसको ड्रैग डाउन कर दो। तो ये जो डिस्टेंस आपकी निकल के आएगी ये आपकी रूट एक्स होगी, सिंपल, ठीक है। तो this is the procedure of drawing any number. You can draw any decimal, uh, irrational number also by using the same method. तो एक्चुअल में ये ऐसा होता क्यों है, इसका अगर आपको प्रूफ जानना है तो you can just look into this. आप यहाँ देख सकते हो कि ये रूट एक्स कैसे आएगा। Let me explain you. तो हम यहाँ पे अगर बात करें तो जो डिस्टेंसेस है उनके बारे में अगर हम बात करते हैं तो क्योंकि ये वाली जो डिस्टेंस है ये हमें निकालनी है, ये जो डिस्टेंस होगी ये कितनी होगी इसके बारे में अगर हम बात करें तो ये पूरी डिस्टेंस एक्स प्लस वन है, ये पूरी डिस्टेंस एक्स प्लस वन है, तो ये इतनी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, इतनी डिस्टेंस हो जाएगी x plus one by two, simple, ठीक है। और फिर अगर मुझे इसमें से ये वन सब्ट्रैक्ट कर देना है क्योंकि मुझे इतनी डिस्टेंस चाहिए, तो आपको मिलेगी x plus one by two minus one, that means x minus one by two, तो ये डिस्टेंस मिल जाएगी x minus one by two. और यहाँ जो ये हाइपोटेनस है ये बेसिकली कितना है, ये बेसिकली इतना है क्योंकि ये रेडियस है इस सर्कल की, तो रेडियस तो किसी भी पॉइंट पे सेम होगी, तो ये होगा x plus one by two क्योंकि total distance x plus one है। अब इस ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, आपको परपेंडिकुलर निकालना है, आपको हाइपोटेनस पता है, आपको बेस पता है, तो जैसे ही आप इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे आपको मिलेगा x plus one by two का square minus x minus one by two का स्क्वायर, क्योंकि perpendicular square is equal to hypotenuse square minus base square, simple. और जब आप इस एक्सप्रेशन को पूरा सॉल्व करोगे तो आपको जो बीई मिलेगा, दैट सॉरी जो बीडी मिलेगा, ये जो बीडी मिलेगा ये रूट एक्स है, और क्योंकि इसी डिस्टेंस को हमने ड्रैग डाउन किया है नीचे तो ये डिस्टेंस भी रूट एक्स होगी, सिंपल। तो ये आपका सिंपल इसका जस्टिफिकेशन है कि ऐसा क्यों होता है। तो जस्टिफिकेशन के लिए आप इस मेथड को यूज कर सकते हो, सिंपल। एक बार फिर से एक्सप्लेन करती हूँ। इतनी डिस्टेंस एक्स थी, इतनी डिस्टेंस वन थी, तो ये इसकी हाफ डिस्टेंस कितनी हो गई, x plus one by two.
अब जितनी डिस्टेंस ये है, यही तो हमने रेडियस ली थी सेमी सर्कल के लिए, तो वही वो, ये भी रेडियस ही रहेगी क्योंकि ये यहाँ से सेंटर से है, तो ये भी x plus one by two होगा। अब ये distance x plus one by two है और ये डिस्टेंस वन है, तो ये कितना होगा, x plus one by two minus one, तो आ जाएगा आपका x minus one by two, simple. ठीक है, या हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो ओ बी होगा वो A B minus O A होगा, तो ये जो आपकी ए बी है इसमें से हम ओ ए को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो आप इस तरह से भी इसको यूज कर सकते हो, तो आपको वो मिलेगा x minus one by two. ठीक है, नाउ ये डिस्टेंस पता है, ये डिस्टेंस पता है, पाइथागोरस से आपको परपेंडिकुलर निकालना है, you will get the root x only. ठीक है, ऑल्दो ये जस्टिफिकेशन पूछा नहीं जाता है बट स्टिल मुझे आपको बताना था। अब सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन कि आपको रूट टू प्लॉट करना है नंबर लाइन पे, तो अगर आपको कभी भी इस तरह का क्वेश्चन मिले तो आप उसको पिछले वाले मेथड से भी कर सकते हो जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया। अगर आपको वो ज्यादा डिफिकल्ट लग रहा है तो आप दो ऐसे नंबर्स निकालो जिनका स्क्वायर करने से आपको टू मिले। तो ऐसा नंबर है वन और वन, क्योंकि अगर मैं one square plus one square करूं तो मुझे टू मिलेगा। तो ऐसे दो नंबर्स अगर मैं कहूं कि मेरे को one square plus one square करके रूट लगा दूं तो मुझे रूट टू मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है। तो अगर मैं नंबर लाइन पे, अगर मैं नंबर लाइन पे वन यूनिट की डिस्टेंस प्लॉट करूं और उसके परपेंडिकुलर वन यूनिट प्लॉट करूं तो इसका हाइपोटेनस रूट टू होगा by using the Pythagoras theorem. ठीक है, अब क्योंकि मुझे इसे नंबर लाइन पे प्लॉट करना है तो to for plotting this on number line मैं इस डिस्टेंस को कंपास में फिल करके इसको नंबर लाइन पे ड्रैग कर दूंगी, सिंपल। तो अगर आपको रूट टू प्लॉट करना है तो आप नंबर लाइन पे यहाँ वन यूनिट ले लो और उसी के 90 डिग्री पे वन यूनिट प्लॉट कर दो, और फिर यहाँ से आपको जो हाइपोटेनस मिलेगा ये रूट टू मिलेगा। लेकिन आपको नंबर लाइन पे लेना है तो आप इसको ड्रैग डाउन कर सकते हो नीचे, तो ये डिस्टेंस आपकी मिल जाएगी रूट टू, सिंपल। अब अग-, आपको अगर रूट थ्री प्लॉट करना है तो रूट थ्री के लिए आपको रूट टू की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि रूट थ्री होगा root two square plus one square. तो रूट टू आप पहले प्लॉट कर चुके हो, बस यहीं से आप वन यूनिट और प्लॉट कर दो। तो अब बेस रूट टू है और परपेंडिकुलर वन है, तो इसका जो हाइपोटेनस होगा निकल के आएगा पाइथागोरस थ्योरम से, वो रूट थ्री होगा। तो अब ये जो डिस्टेंस आएगी ये रूट थ्री होगी, इसको भी पेंसिल में कंपास में फिल करके ड्रैग डाउन कर लोगे तो आपको रूट थ्री मिल जाएगा। तो इस तरह से आप इनकी प्लॉटिंग कर सकते हो। अगर आपको पाइथागोरस थ्योरम और इन सब चीजों का पता है तो आप उनको दो ऐसे नंबर्स में ब्रेक करो जिनके स्क्वायर्स का सम करने से आपको वो नंबर मिलता है, स्क्वायर रूट के अंदर वाला नंबर मिलता है। सो पाइथागोरस थ्योरम की यूज से आप प्लॉटिंग कर सकते हैं, जैसे कि रूट टू मैंने आपको बताया, रूट थ्री मैंने आपको बताया, ठीक है। Similarly you can plot root five also, ठीक है। चलिए अब आता है decimal representation of rational number. तो अगर कोई रेशनल नंबर है तो डेफिनेटली हम उसको दो इंटीजर्स के रेशियो के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो उसका कोई एक डेसिमल एक्सपेंशन भी होगा, ऑब्वियसली होगा, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी एक ऐसा नंबर जिसका डेसिमल एक्सपेंशन लिखना है, मतलब रेशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन होगा, और वो डेसिमल एक्सपेंशन दो तरह के हो सकते हैं। एक हो सकता है टर्मिनेटिंग रेशनल नंबर की अगर हम बात करें, दूसरा हो सकता है रिपीटिंग डेसिमल, ठीक है। तो क्या होता है टर्मिनेटिंग का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये समझते हैं। टर्मिनेटिंग का मतलब होता है कि डेसिमल के बाद कोई एक ऐसा स्टेप आएगा कि रिमाइंडर जीरो हो जाएगा, जैसे कि वन बाई टू तो ये जीरो पॉइंट फाइव होगा, जैसे कि one by eight zero point one two five होगा, तो ये टर्मिनेट हो रहा है, एक स्टेप ऐसा आ रहा है कि रिमाइंडर जीरो हो रहा है। और कई बार आपको ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं कि रिमाइंडर रिपीट होने लगता है, जैसे कि टू बाई थ्री, जब आप थ्री टू को थ्री से डिवाइड करोगे तो यहाँ जीरो लगाओगे, फिर डेसिमल लगाओगे, फिर सिक्स जा एटीन, फिर अगेन टू, फिर जीरो, फिर सिक्स जा एटीन, एंड ये प्रोसेस रिपीट होता रहेगा। तो ऐसे नंबर्स को हम रिपीटिंग डेसिमल बोलते हैं, non terminating repeating, non terminating repeating. तो ये दो तरह के जो नंबर्स होते हैं, एक होते हैं टर्मिनेटिंग, होते हैं रिपीटिंग। ये दोनों मतलब terminating decimal, non terminating repeating, ये दोनों ही रेशनल होते हैं। और एक ऐसा नंबर होता है जो कि नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होता है, जैसे कि डेसिमल के बाद कोई भी नंबर आया जा रहा है, कोई भी डिजिट रिपीट नहीं हो रही है, कुछ भी आया जा रहा है, रिपीट नहीं हो रही, टर्मिनेट भी नहीं हो रही है, ऐसे नंबर्स को बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, और ये नंबर्स होते हैं इरेशनल। तो इसीलिए जो पाई की वैल्यू है बेसिकली वो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है, तो वो एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। रूट टू की वैल्यू, रूट थ्री की वैल्यू, ये सारे नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है, टर्मिनेट भी नहीं होते और नंबर रिपीट भी नहीं होता, रिमाइंडर रिपीट भी नहीं होता। तो इसीलिए ये जो नंबर्स हैं ये आपके नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है और इरेशनल नंबर है। अब आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि मैम पाई की वैल्यू तो ट्वेंटी टू बाई सेवन है या पाई की वैल्यू तो थ्री पॉइंट वन फोर है, तो ये तो टर्मिनेटिंग डेसिमल है और ये दो इंटीजर्स का रेशियो है, तो ये तो रेशनल होना चाहिए। लेकिन बेटा ये वैल्यूज इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, एग्जैक्टली नहीं है, एग्जैक्ट नहीं है। इनको कैलकुलेशन के लिए हम यूज करते हैं, बट एक्चुअल में जो पाई की वैल्यू है वो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है, ठीक है। तो ये हमारी एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू है जिसको हम अपनी ईज के लिए इसको यूज कर लेते हैं। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं और एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बताना है कि इसको दो इंटीजर्स के रेशियो के फॉर्म में अगर हम कन्वर्ट करना चाहें तो कैसे करेंगे। तो अगर कभी भी आपको इस तरह का क्वेश्चन दिखता है और आपको उसको दो इंटीजर्स के फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो सबसे पहला स्टेप आपको क्या करना है, आप इसको एक्स लेट कर लो। आप 1.272727 दैट इज 1.27 बार भी लिख सकते हो, दोनों सेम ही है। अब क्या करना है, जितने डिजिट्स के ऊपर बार लगा है एक्स को उतनी जीरो, वन के आगे उतने जीरो लगा के मल्टीप्लाई कर दो।
क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। 27 में दो डिजिट्स के ऊपर बार लगाए, मतलब 2 और 7, 27 के ऊपर बार लगाए, तो 1 के आगे दो जीरो लगाओ और इस पूरी इक्वेशन को कर दो मल्टीप्लाई 100 से। तो जब आप x को 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो मिलेगा 100x, और 1.272727 को जब 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये डेसिमल दो प्लेसेस इधर शिफ्ट हो जाएगा ना, क्योंकि 100 से मल्टीप्लाई करने पे ऐसा होगा, तो ये बन जाएगा 127.27 बार, क्योंकि अभी भी 27 27 27 रिपीट हो रहा होगा, ठीक है, क्योंकि ये infinite n number of times repeat हो रहा है, तो अगर इनफाइनाइट में से एक दो डिजिट इधर शिफ्ट हो जाएँगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा इनफाइनाइट पे। नाउ ये आपकी सेकेंड इक्वेशन बन गई। सेकेंड इक्वेशन से फर्स्ट इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। कैसे करेंगे? One sorry hundred x is equals to one twenty seven point two seven two seven two seven and so on, and x is equals to one point two seven two seven two seven and so on. So once we subtract all of them, ये आपको कितना मिलेगा? ये मिलेगा 99x। ये कितना मिलेगा? ये मिलेगा 126 पॉइंट, ये सारे 0 0 0 0 हो जाएँगे क्योंकि एलएचएस में सब्ट्रैक्ट होगा तो 0 0 हो जाएगा, आरएचएस में सॉरी, मिलेगा 126 अपॉन 99। 9 से कैंसिल कर सकते हो, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना चाहते हो तो। 14 अपॉन 11 आ रहा है। आप यहाँ पे इसका सोल्यूशन इजीली चेक कर सकते हो कि आपको इस तरह से इसका आंसर मिलेगा। सिंपल, बहुत ही इजी, सिंपल। कैसे करना है मैं एक बार फिर से आपको एक्सप्लेन करती हूँ ये क्वेश्चन। आपको देखना है कि कितने डिजिट्स के ऊपर बार लगा है, ठीक है, आपको देखना है कि कितनी डिजिट्स के ऊपर बार लगा है। तो यहाँ पे दो डिजिट्स के ऊपर बार लगा था, दो डिजिट्स रिपीट हो रही थी। वहीं पे अगर लेट सपोज ये क्वेश्चन ऐसा होता 1.7 बार, तो हम देखते कि एक डिजिट के ऊपर बार लगा है तो हम इसको 10 से मल्टीप्लाई करते। तो जितनी डिजिट्स के ऊपर बार लगा होता है 1 के आगे उतने जीरोस लगा के उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जब हम इसे 10 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिलता है ten x is equal to seven point seven, seventeen point seven, क्योंकि अब डेसिमल एक डिजिट इधर शिफ्ट हो जाता। फिर इसे सब्ट्रैक्ट कर देते तो आपको मिलता nine x is equal to sixty. देखिए, ठीक है, तो इस तरह से आप समझ सकते हो इसको, ठीक है, nine x is equal to sixteen, और फिर हम इसको x equal to sixteen upon nine लिख देते हैं, ठीक है, दोनों को सब्ट्रैक्ट करके। तो इस तरह से आप इन क्वेश्चंस को इजीली समझ सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो जितनी डिजिट्स के ऊपर बार लगा है 1 के आगे उतनी जीरोस लगा के उसको मल्टीप्लाई कर लेना होता है, ठीक है। वहीं पे अगर आपको कभी इस तरह का क्वेश्चन दिया जाए जिसमें, रुको, let me explain it one more time, one more question, जिसमें डेसिमल के बाद डायरेक्टली डिजिट्स रिपीट नहीं होती। जैसे कि मैं आपसे कहूं मैं आपसे कहूँ, लेट सपोज मैं आपसे कहूँ कि एक ऐसा नंबर दे रखा है जैसे कि 1.27 बार दे रखा है, तो इसमें 2 ऐसा नंबर है जिस जो रिपीट नहीं हो रहा, 7 रिपीट हो रहा है बार बार। तो अब अगर आपको करना है तो बेसिकली इसका मतलब है 1.277777 एंड सो ऑन। तो सबसे पहले इस 2 को इधर लेके आना है। तो अगर 2 को इधर लेके आना है तो क्योंकि एक डिजिट को इधर लेके आना है तो हमें इसे पहले 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हमें मिलेगा ten x is equal to twelve point seven bar. अब ये इस क्वेश्चन को भूल जाओ, now this is your question. अब क्योंकि इसमें एक डिजिट के ऊपर बार लगा है तो इसको 10 से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर हमें मिल जाएगा hundred x is equal to one twenty seven point seven bar. और अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो आपको मिला मिलेगा नाइनटी एक्स और यहाँ इन दोनों को आप इजीली सब्ट्रैक्ट करके आंसर निकाल सकते हो। तो सबसे पहले ये जो डेसिमल एक्सपेंशंस हैं जिसमें डेसिमल के बाद डायरेक्टली डिजिट्स रिपीट नहीं होती, कुछ डिजिट्स को छोड़ के डिजिट्स रिपीट होना स्टार्ट होती हैं, इनको हम मिक्स्ड रिपीटिंग बोलते हैं। तो मिक्स्ड रिपीटिंग को पहले प्योर रिपीटिंग में कन्वर्ट करना पड़ता है। उसके लिए जो डिजिट रिपीट नहीं हो रही है पहले उसको इस साइड में लाना पड़ता है। तो उसके लिए जितनी डिजिट रिपीट नहीं हो रही है 1 के आगे उतने जीरो लगा के पहले उसे मल्टीप्लाई करना पड़ता है। फिर एक बार जब ये प्योर रिपीटिंग में कन्वर्ट हो गया उसके बाद का प्रोसेस सबके लिए सेम है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और let's move forward. Now algebra of the real numbers की अगर हम बात करें तो अगर हम दो रेशनल नंबर्स को ऐड करेंगे तो हमेशा हमें रेशनल मिलेगा। दो इरेशनल को अगर हम ऐड करेंगे तो कभी रेशनल मिल सकता है, कभी इरेशनल मिल सकता है। जैसे कि अगर मैं टू माइनस रूट थ्री को रूट थ्री से ऐड कर रही हूँ तो मुझे 2 मिल रहा है जो कि रेशनल है। वहीं रूट टू और रूट थ्री को ऐड कर रही हूँ तो इरेशनल मिल रहा है, that is root two plus root three. So it completely depends on the question कि इरेशनल प्लस इरेशनल रेशनल भी हो सकता है और इरेशनल भी हो सकता है। ऐसे ही इरेशनल प्लस रेशनल करोगे तो वो हमेशा इरेशनल होगा। ठीक है, same applies with the subtraction also. Subtraction में भी अगर आपने दो रेशनल्स को सब्ट्रैक्ट किया है, अगर आपने दो रेशनल्स को सब्ट्रैक्ट किया है तो आपको रेशनल ही मिलेगा। इरेशनल माइनस इरेशनल किया है तो वो रेशनल भी हो सकता है, इरेशनल भी हो सकता है। और इरेशनल माइनस रेशनल कर रहे हो तो वो इरेशनल ही होगा। ठीक है, तो इसका बहुत ध्यान रखना होता है। Same applies with the multiplication also. अगर आपने दो रेशनल को मल्टीप्लाई किया है तो रेशनल मिलेगा, दो इरेशनल को मल्टीप्लाई किया है तो जैसे कि अगर मैं टू रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे root three into root three six मिल जाएगा, sorry root three into root three three मिल जाएगा, इंटू टू सिक्स मिल जाएगा, जो कि रेशनल है। वहीं अगर मैं रूट टू को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो रूट सिक्स मिलेगा। तो it can be rational, it can be irrational. लेकिन अगर मैं किसी इरेशनल नंबर को किसी नॉन जीरो रेशनल से मल्टीप्लाई करूँ तो वो हमेशा आपको इरेशनल ही मिलेगा। जैसे कि रूट टू को टू से मल्टीप्लाई करूँ तो टू रूट टू ही मिलेगा। ठीक है, तो ये इरेशनल ही है। ठीक है, तो इस तरह से डिवीजन में भी सेम जैसा मल्टीप्लीकेशन का कॉन्सेप्ट है। Rational and non zero rational is rational only. Division of two irrational number can be rational, can be irrational, and irrational divided by non zero rational will be irrational only. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब आपके सामने आता है कि अब कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज यहाँ पे सिखाती हूँ। Let suppose A and B real numbers हैं, मतलब रेश अगर हम सिंपल बात करें रियल नंबर्स की, a is greater than equals to zero and b is greater than equals to zero, अगर ये केस है तो अगर root a root root a b लिखा है तो हम उसको root a into root b लिख सकते हैं, अलग अलग लिख सकते हैं, ठीक है। रूट ऑफ ए बाई बी लिखा है तो हम इसको root a upon root b लिख सकते हैं, यहाँ बी जीरो नहीं होना चाहिए। Root a plus root b into root a minus root b लिखा है तो हमें, हम लोगों को आइडेंटिटी हमने क्लास एट्थ में एक पढ़ी थी, that is a plus b into a minus b की जो आइडेंटिटी होती है वो होती है a square minus b square. तो similarly root a plus root b को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे root a minus root b से तो हमें मिल जाएगा root a square minus root b square. Root a square a होगा, रूट बी स्क्वायर बी होगा, तो आपको ए माइनस बी मिलेगा। तो ये भी एक सिंपल लॉ है। ऐसे ही अगर a प्लस रूट बी और a माइनस रूट बी करोगे तो सेम इसी प्रॉपर्टी से आपका इस बार a स्क्वायर होगा तो वो a स्क्वायर बन जाएगा और रूट बी स्क्वायर बी बन जाएगा, ठीक है। और अगर root a plus root b का होल स्क्वायर है तो आप उसको होल स्क्वायर की आइडेंटिटी से ओपन कर सकते हो, that is root a square plus root b square plus two root a into root b, that is you will get a plus b plus two root a b. खत्म कहानी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ साथ कुछ क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे आ रहे हैं। Drag and drop the solution of the given equation. तो पहला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, यहाँ पे a प्लस बी का होल स्क्वायर लगाएंगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा a square plus b square plus two root a b, that means two plus five plus two root ten, that is seven plus two root ten, ठीक है। अब दूसरे की बात करेंगे तो आपको दिख रहा है a minus b into a plus b, क्या आइडेंटिटी होती है, a square minus b square, that is आपको मिलेगा root eleven square minus root four square, that means आपको मिलेगा eleven minus four, simple, that is seven. तो अगर हम इसकी बात करें तो यहां आपको सेवन दिख रहा है और यहां आपको मिल रहा है seven plus two root ten, and this is the correct answer of the given question. Easy सा क्वेश्चन था, जस्ट वो जो आइडेंटिटीज मैंने आपको प्रीवियसली बताई हैं जस्ट हमने उन्हीं को यूज किया है और कुछ भी नहीं किया है इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आता है बहुत ज्यादा important part, that is laws of exponents. Exponents के लॉज आपके syllabus में। बेसिकली एक्सपोनेंट का मतलब क्या होता है, पावर्स, ठीक है, नंबर की पावर्स, उनको हम exponents बोलते हैं। तो लॉज ऑफ एक्सपोनेंट में क्या क्या है मैं आपको एक बार सारे लॉज एक्सप्लेन करती हूँ, फिर हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर कोई दो नंबर, अगर मैंने आपसे कहा ए की पावर एम, तो ये जो होता है इसको हम बेस बोलते हैं, और इसको हम एक्सपोनेंट बोलते हैं। जो पावर में है उसको पावर या एक्सपोनेंट बोलते हैं, जिसकी पावर में उसको हम बेस बोलते हैं। तो अगर दो नंबर्स मल्टीप्लिकेशन में है और उनका बेस सेम है तो उनकी पावर्स ऐड हो जाती हैं। जैसे कि अगर आपसे कोई कहे टू स्क्वायर इंटू टू की पावर फाइव, तो आपको दिख रहा है कि दोनों का बेस सेम है, तो powers will get added, that is two की पावर सेवन। ठीक है, वहीं पे अगर दो नंबर्स डिवीजन में और उनका बेस सेम है तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाती है। तो पावर्स क्या होती है, सब्ट्रैक्ट हो जाती है। दो नंबर्स का बेस सेम है तो पावर्स विल गेट सब्ट्रैक्टेड। अगर ए की पावर m और होल पावर n लगाए तो पावर्स विल गेट मल्टीप्लाइड, पावर की पावर, पावर्स विल गेट मल्टीप्लाइड। ठीक है, जैसे कि अगर कभी टू क्यूब का होल स्क्वायर लगाए तो आप इसे टू की पावर सिक्स लिख सकते हो, थ्री इंटू टू। ठीक है, पावर्स विल गेट मल्टीप्लाइड। ठीक है, सिमिलरली अगर दो नंबर्स मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन में है, इस बार पावर सेम है लेकिन बेस डिफरेंट है, तो बेसेस मल्टीप्लाई हो जाते हैं। जैसे कि अगर कभी लिखा है two cube into three cube, तो आप इसे लिख सकते हो two into three cube, that is six cube. ठीक है, नेक्स्ट है आपके सामने किसी नंबर की पावर जीरो वन होगा, ठीक है, ए सिंपल। और अभी आपके पास आता है ए की power m divided by a की पावर एन, तो ए की पावर एम माइनस एन होता है, ये रिपीट कर दिया है। नाउ अगर ए की पावर माइनस एन लिखा है तो इसका मतलब होता है वन अपॉन ए की पावर एन, पावर नीचे आने पे पॉजिटिव हो जाती है। ठीक है, नीचे आने पे पावर क्या हो जाती है, पॉजिटिव हो जाती है। तो ये आपके लॉज हैं। अगर पावर में ने, अगर पावर नेगेटिव है तो नीचे आने पे पॉजिटिव हो जाएगी, अगर नीचे नेगेटिव है तो ऊपर जाने पे पॉजिटिव हो जाएगी। मैं आपको एक बार एक क्वेश्चन से एक्सप्लेन करती हूँ। अगर ए की पावर m लिखा है तो हम इसको वन अपॉन ए की पावर माइनस एम भी लिख सकते हैं, नीचे आने पे नेगेटिव हो गई और इसको नीचे से ऊपर ले जाने पे पॉजिटिव हो गई। अगर ए की पावर n लिखा है तो हम इसको वन अपॉन ए की पावर n भी लिख सकते हैं, मतलब नीचे से ऊपर जाने पे पॉजिटिव नेगेटिव का साइन बदलता है। अगर नीचे पॉजिटिव है तो ऊपर जाने पे नेगेटिव होगी, नीचे नेगेटिव है तो ऊपर जाने पे पॉजिटिव होगी। और ऊपर भी सेम अप्लाइज, अगर ऊपर पॉजिटिव है तो नीचे आने पे नेगेटिव होगी, या ऊपर नेगेटिव है तो नीचे आने पे पॉजिटिव होगी, जस्ट साइन बदल जाता है, दैट्स इट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम और कुछ क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो आपके सामने सबसे पहला क्वेश्चन वन क्यूब, वन क्यूब वन है, टू क्यूब एट है, थ्री क्यूब ट्वेंटी सेवन है, होल पावर वन बाई टू है, वन, और ये कितना बन जाएगा नाइन, दैट मीन्स थर्टी सिक्स। ये बन गया थर्टी सिक्स की पावर वन बाई टू। अब थर्टी सिक्स को आप कितना लिख सकते हो, six square, whole power one by two है। और according to the laws of exponent a की पावर m होल पावर n को हम लिख सकते हैं ए की पावर एम एन। तो these powers will get multiplied, two into one by two, that means you will get six.
सिंपल, ठीक है। इस तरह से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आपका इसका जो आंसर निकल के आएगा आप यहाँ देख सकते हैं वो सिक्स आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं एक और क्वेश्चन। ये क्वेश्चन अगेन बहुत ही अच्छा मजेदार सा क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए पावर नेगेटिव है तो पहले तो हम इसकी पावर्स को अलग-अलग कर लेते हैं। पावर्स को अलग-अलग कर लो, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की पावर्स को अलग-अलग कर दीजिए, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की पावर्स को अलग-अलग कर दीजिए, ठीक है। इसको हम थर्टी टू की पावर सिक्स लिख सकते हैं, इसको हम फाइव की पावर सिक्स लिख सकते हैं। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की पावर्स को अलग-अलग कर दीजिए। नाउ अब क्या काम है कि आपको यहाँ फाइव दिख रहा है, थ्री दिख रहा है, एट दिख रहा है, थर्टी टू दिख रहा है। तो हम एट और थर्टी टू को टू की पावर में कन्वर्ट कर, पहले तो इसको पॉजिटिव बनाते हैं, ये जो ट्वेल्व है इसकी पावर को पॉजिटिव बनाते हैं, तो हम इसे लिख सकते हैं थ्री की पावर फोर, फाइव की पावर फोर। न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में आने पे पावर पॉजिटिव होगी और डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में जाने पे पावर पॉजिटिव होगी, सिंपल, ठीक है। थर्टी टू को हम टू की पावर फाइव लिख सकते हैं और होल पावर में सिक्स है और यहाँ पे फाइव की पावर सिक्स है। अब थ्री की पावर फोर, फाइव की पावर ट्वेल्व, इनको मल्टीप्लीकेशन में लिख देते हैं। अब पावर्स विल गेट मल्टीप्लाइड, यानी कि थर्टी डिवाइडेड बाय फाइव की पावर फोर, दोनों के डिनोमिनेटर में फाइव की पावर, दोनों का बेसिस सेम है, और इसको हम लिख सकते हैं टू क्यूब की पावर ट्वेल्व, क्योंकि एट को हम टू क्यूब लिख सकते हैं। नाउ थ्री की पावर फोर, फाइव की पावर ट्वेल्व, टू की पावर थर्टी डिवाइडेड बाय, दोनों के बेसिस सेम है तो पावर्स विल गेट एडेड, टू की पावर थर्टी सिक्स। नाउ डिनोमिनेटर में आपको क्या मिला, थ्री की न्यूमरेटर में आपको ये मिल रहा है और डिनोमिनेटर में आपको क्या मिल रहा है, अगर हम बात करें तो कि थ्री की पावर में कुछ नहीं है तो उसको हम रहने देते हैं, फाइव की पावर में टेन लगा देते हैं और यहाँ पे टू की पावर में थर्टी सिक्स लगा देते हैं। नाउ आपको पता है लॉज ऑफ एक्सपोनेंट नीचे से ऊपर जाने पे सब्ट्रैक्ट होती है पावर, पता है ना, ए की पावर एम डिवाइडेड बाई ए की पावर एन को हम ए की पावर एम माइनस एन लिख सकते हैं, ठीक है। So we will use this relation here, हम यहाँ पे इस रिलेशन को यूज करेंगे। तो न्यूमरेटर से जब डिनोमिनेटर से जब न्यूमरेटर में जाएँगी पावर्स तो आपकी जो पावर्स है वो क्या हो जाएँगी, आप खुद ही देख लो क्या हो जाएँगी पावर्स। वेरी सिंपल, यहाँ से ऊपर जाने पे पावर्स विल गेट सब्ट्रैक्टेड, तो ये थ्री की पावर फोर तो रहेगा ही रहेगा, ये बन जाएगा फाइव की पावर ट्वेल्व माइनस टेन, ये बन जाएगा टू की पावर थर्टी माइनस थर्टी सिक्स, मतलब ये बन गया थ्री की पावर फोर इंटू फाइव की पावर टू और ये बन गया टू की पावर थ्री, टू की पावर माइनस सिक्स।
देखिए सिंपल, अब ये बन गया थ्री की पावर फोर, फाइव की पावर टू। अगर न्यूमरेटर में पावर नेगेटिव है तो डिनोमिनेटर में आने पे वो पॉजिटिव हो जाएगी। ये तो आप इसे लिख सकते हो easily 81 into 25 divided by 64। That's it. Now solve this, you will get the answer. ठीक है, तो पावर्स का जो लॉज ऑफ एक्सपोनेंट का जो गेम है, इट्स सो सिंपल। आपको एक एक लॉ को बहुत ध्यान से समझना है and you can solve the questions. Powers का बहुत ध्यान रखना है, एक बार लॉज को अच्छे से समझ लो। लॉज जो बताए हैं उन लॉज को ही यूज करना है। अगर आपको लॉज याद नहीं है एक पेपर पे लिख लो और जब क्वेश्चन सॉल्व करो तो उन लॉज की हेल्प ले लो, सो दैट आपको सारे लॉज धीरे धीरे याद हो जाएँगे। नाउ अगर अब हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, तो बहुत सिंपल है। हम इसको लिख सकते हैं one upon twenty seven whole power minus two by three. अगर किसी की पावर डिनोमिनेटर में दे रखी है, मतलब फ्रैक्शन में है, तो ट्राई करो इस 27 को क्या हम किसी की पावर 3 लिख सकते हैं, तो बिल्कुल लिख सकते हैं, 3 की पावर 3 लिख सकते हैं। और फिर हम इसे माइनस टू बाई थ्री लिख देते हैं। और 1 को भी मैं 1 क्यूब लिख सकती हूँ, तो मैं इसे लिख सकती हूँ वन बाई थ्री की होल पावर 3 और whole power minus two by three. Now powers will get multiplied, that is 1 by 3 की whole power 3 into minus 2 by 3. This 3 will get cancelled out, that is 1 by 3 की whole power minus 2, that is 1 upon 3 की power minus 2, that means 3 square, नीचे से ऊपर जाने पे पावर पॉजिटिव हो जाएगी, that is 9 is your answer. Simple. Denominator से न्यूमरेटर में जाने पे पावर का साइन बदलता है, दैट इज नेगेटिव मल्टीप्लाई होता है। अगर नेगेटिव है तो पॉजिटिव होगी, पॉजिटिव है तो नेगेटिव होगी। जैसे ही न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में लाने पे भी पावर का सेम गेम रहता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ साथ कुछ क्वेश्चन और आए हैं, आपको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है लॉज ऑफ एक्सपोनेंट से। तो ए की पावर p इंटू ए की पावर q आपका क्या बनेगा, सिंपल, दोनों का बेस सेम है तो ए की पावर p प्लस q, ए की power p whole power q, a की पावर पी क्यू, ए की पावर p, ए की पावर q डिनोमिनेटर में है p माइनस क्यू, और ये a इंटू बी की पावर p बन जाएगा क्योंकि दोनों के बेसिस डिफरेंट है, पावर सेम है। ठीक है, चलिए बहुत ही आसान सा ये क्वेश्चन था। अब आपके सामने आता है rationalising the denominator, that is rationalization. तो rationalization का मतलब क्या होता है, rationalization का मतलब क्या होता है, सिंपल अगर हम बात करें तो the meaning of the rationalization आपका मतलब होता है कि आपको कोई भी जो इरेशनल नंबर है उसको उसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में कन्वर्ट करना। ठीक है, जैसे कि अगर हम बात करें थ्री अपॉन रूट टू की, तो इसके डिनोमिनेटर में इरेशनल है, लेकिन मैं चाहती हूं कि इसके डिनोमिनेटर को मैं किसी तरह रेशनल बना दूं, तो इसके डिनोमिनेटर को रेशनल बनाने के लिए मैं इसको इसके इक्विवेलेंट रेशनल में कन्वर्ट कर दूं, मतलब कुछ इसमें ऐसा मल्टीप्लाई डिवाइड करूं जिससे कि इसका डिनोमिनेटर रेशनल बन जाए। तो that process is called the rationalization, उसी प्रोसेस को हम rationalization बोलते हैं।
ठीक है, that is rationalization the denominator, rationalising the denominator. तो किसी इरेशनल नंबर को उसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में कन्वर्ट करना इस, uh, is, uh, is this process is called as the rationalization. उस प्रोसेस को हम rationalization बोलते हैं। तो rationalization हम जनरली डिनोमिनेटर्स में करते हैं कि अगर आपको डिनोमिनेटर में कभी इरेशनल नंबर मिला है तो आप उसको उसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में कन्वर्ट कर दो। ठीक है, तो जैसे कि स्टार्ट करते हैं, लाइक सपोज अगर आपसे कहा गया कि वन अपॉन रूट टू है तो आप इसको इसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में कन्वर्ट कर दो, इसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर में, ऐसे नंबर में कन्वर्ट करो कि उसका जो डिनोमिनेटर है वो रेशनल बन जाए। देखो पूरा तो रेशनल नहीं बन सकता, लेकिन डिनोमिनेटर को हम रेशनल बनाने पे ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं, because denominator में हम ट्राई करते हैं कि आपको हमेशा रेशनल नंबर ही पुट करना हो। ठीक है, तो हम इसको इस एक ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे जिससे इसका डिनोमिनेटर रेशनल बन जाए, क्योंकि किसी भी नंबर को किसी भी एक कांस्टेंट नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये बन जाएगा रूट टू अपॉन टू। तो एक्चुअल में जो वैल्यू वन अपॉन रूट टू की है उसके इक्विवेलेंट नंबर ही ये है रूट टू अपॉन टू। बस फर्क क्या है कि इसका डिनोमिनेटर इरेशनल है और इसका डिनोमिनेटर रेशनल है। ठीक है, ठीक है, चलिए। So, so root two is a factor which we need to multiply with the denominator. तो अगर आपको डिनोमिनेटर को रेशनल बनाना है तो उसके लिए आपको उसके, उसको किसी एक ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो अब इस प्रोसेस को हम बोलते हैं rationalization. The factor with which the irrational number is multiplied to convert it into the rational number is known as rationalizing factor. The process is known as rationalization of denominator. इस प्रोसेस को हम डिनोमिनेटर का rationalization का प्रोसेस बोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Rationalizing factor for monomial. Monomial क्या होते हैं? मोनोमियल मतलब सिंगल टर्म, जैसे कि root two, root three, two root five, ये सारे मोनोमियल्स हैं। मोनोमियल, इनमें सिंगल टर्म है। तो मोनोमियल के लिए अगर आपको रेशनलाइजिंग फैक्टर दिखना है, उसके इक्विवेलेंट इसके लिए रेशनलाइजिंग फैक्टर दिखना है, तो उसका रेशनलाइजिंग फैक्टर क्या होता है, लेट मी एक्सप्लेन यू। तो अगर आपसे कोई कहे कि रूट टू का रेशनलाइजिंग फैक्टर क्या है, तो आप कहोगे मैम इसका तो रूट टू ही है, क्योंकि रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करके टू आता है। अगर मैं आपसे कहूँ कि टू की पावर वन बाई थ्री का रेशनलाइजिंग फैक्टर कितना है, तो कैसे निकालोगे? तो यहाँ पे आपके लिए मैं एक जनरलाइज सोल्यूशन प्रोवाइड करती हूँ कि अगर कोई भी पावर वन बाई एन है तो उसका rationalising factor one minus one by n होता है। जैसे कि वन बाई थ्री का rationalising factor one minus one by three that is two by three होगा, क्योंकि जब आप इसको टू की पावर टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो according to the laws of exponents powers will get added and you will get three by three और आपको टू मिल जाएगा। अगर आपसे मैं कहूँ फाइव की पावर वन बाई फोर है तो इसका रेशनलाइजिंग फैक्टर कितना होगा, one minus one by four that is three by four, क्योंकि जैसे ही आप इसको फाइव की पावर थ्री बाई फोर से मल्टीप्लाई करोगे पावर्स विल गेट एडेड और आपको फाइव मिल जाएगा, मतलब रेशनल मिल जाएगा। तो इसीलिए कभी भी अगर ए की पावर वन बाई एन दिया है तो उसका rationalising factor one minus one by n होता है, ठीक है। तो ये इसका रेशनलाइजिंग फैक्टर का सिंपल है। अब बाइनोमियल के केस में क्या होता है, बाइनोमियल के केस में हम यूज करते हैं ये वाली आइडेंटिटी। तो अगर आपको कोई एक ऐसा नंबर दिया है जिसके बीच में प्लस है, बाइनोमियल का मतलब होता है दो टर्म, जिसमें दो टर्म्स है, तो अगर बीच में प्लस है तो उसका रेशनलाइजिंग फैक्टर बीच का साइन बदल देगा, अगर माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, दैट्स इट। क्योंकि फिर हम इस वाली आइडेंटिटी को यूज करके उसका स्क्वायर रूट हटा पाएँगे, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और कुछ क्वेश्चंस इस पे बेस्ड सॉल्व करते हैं। तो जैसे आपके सामने ये क्वेश्चन है, आपसे कहता है कि अगर हम इसकी रेशनलाइज फॉर्म लिखें, इसके डिनोमिनेटर की रेशनलाइज फॉर्म लिखें, और अगर वो ये आए तो आप के की वैल्यू बताओ। तो इसके लिए हमें इसके डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना पड़ेगा। डिनोमिनेटर को हम कैसे रेशनलाइज करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे root five minus root two से, तो हमें क्या मिलेगा, न्यूमरेटर में तो मिल जाएगा root five minus root two. तो डिनोमिनेटर में जो भी प्रेजेंट है बस बीच का साइन बदल दो, प्लस है तो माइनस कर दो, और फिर यहाँ पे a plus b into a minus b की आइडेंटिटी के हिसाब से ये बन जाएगा root five square minus root two square, और according to the identity you will be getting root five minus root two divided by five minus two, that is you will be getting root five minus root two divided by three. Now you can compare this with this and you can find the value of k from here. The value of k will be 3 here. So this process is known as rationalization. इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं rationalization. ठीक है, आई होप सो आपको ये सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आई हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क के लिए दे रही हूँ, आपको ये क्वेश्चन होमवर्क में करना है। Just take the screenshot of this and try this question by your own. ठीक है, इसको अपने आप ट्राई करोगे, ये वाला क्वेश्चन भी आपको खुद से ट्राई करना है। आज के इस सेशन में हमने क्या-क्या सीखा, हमने बेसिकली सीखा number system का कॉन्सेप्ट, हमने रियल नंबर के बारे में सीखा, हमने रेशनल इरेशनल नंबर के बारे में सीखा, एंड उसके बाद हमने कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ी दोनों की, फिर हमने लॉज ऑफ एक्सपोनेंट पढ़े, और फिर हमने पढ़े, अ, rationalization और उस पे बेस्ड कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन सॉल्व किए। आई होप सो आज का ये सेशन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया है। आज का ये सेशन मैं इसी के साथ करती हूँ खत्म। आई होप पूरा चैप्टर, पूरा पिक्चर क्लियर हो गया है। Now it's time to solve the question. तो आप हमारी प्ले-, हमारी वेबसाइट, हमारी ऐप को एक्सप्लोर कर सकते हो, हमारे प्लेटफॉर्म को एक्सप्लोर कर सकते हो, जहाँ पे आप नेक्स्ट पे जाके अपना गोल सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप CBSE class 9th के गोल पे अगर जाएँगे तो आप यहाँ पे एक चीज ऑब्जर्व करेंगे कि हम रेगुलरली यहाँ पे सेशंस ले रहे हैं। आप हमारी क्लासेस यहाँ देख सकते हैं। Regularly we are taking live sessions on the platform, तो आप हमारे सेशंस में रजिस्टर कर सकते हैं सो दैट आपको सारे सेशंस की नोटिफिकेशन भी मिलती रहेगी और आप रिकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। इसी के अलावा आपको यहाँ पे प्रैक्टिस का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आप जाएँगे तो आप यहाँ को यहाँ पे कई सारी बुक्स दे रखी हैं, आप बुक से प्रैक्टिस भी कर सकते हो। Select the book and start practising the question.
All the things are completely free on the platform. आप यहाँ पे टेस्ट भी दे सकते हो। तो आज ये चैप्टर सीखा है, अब ट्राई करो इस पे टेस्ट देने का। क्रिएट योर ओन टेस्ट पे जाओ, mathematics सिलेक्ट करो, नेक्स्ट सिलेक्ट करो एंड यहाँ से अपना चैप्टर सिलेक्ट कर दो number system, and custom test करके टेस्ट का एक नाम दो, टेस्ट का लेवल डिसाइड करो, ड्यूरेशन एंड मार्क्स डिसाइड करके टेस्ट देना स्टार्ट करो। Start your achieve journey with us, set your goal and we are going to help you to achieve your goal. ठीक है, एक बार प्लेटफॉर्म को जरूर एक्सप्लोर करना। All the things are completely free on the platform. इसके साथ साथ embibe लेंस आपको एक्सप्लोर करो, ये कंप्लीटली फ्री है, डाउनलोड इट एंड इसमें आप कोई भी कीवर्ड स्कैन करके उससे रिलेटेड थ्री डी मॉडल से बहुत कुछ सीख सकते हो, बहुत ज्यादा काम आएगा आपको। एक बार इसको एक्सप्लोर करके देखो, आपको बहुत ही मजा आएगा। ठीक है, क्योंकि थ्री डी मॉडल से समझना बहुत ज्यादा आसान होता है। तो इसी के साथ साथ आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लो। आज का ये सेशन मैं इसी के साथ खत्म करती हूँ। I hope you guys enjoy today session. ऐसे ही और One Shot सेशंस आपके लिए लेके आती रहूंगी। तब तक के लिए bye everyone, take care, stay safe and keep embibing.
Keep imbibing. We believe in you.